आप पर कृपा बरसाने वाली हो, आपको कर्ण और आपकी निर्धंता मिटाने आई हो, और आपको संपूर्ण कश्णों से मुक्ती देने आई हो आपकी पूजा आज सफल हो चुका है दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों के मन में प्रश्ण होते हैं कि हम कैसे पता करें कि मातारानी हमारे साथ में है की नहीं हम कैसे पता करें कि मातारानी दिन भर हमारे साथ में रहती है की नहीं नवरातरी के समय मातारानी क्या हमारे घर में आती है की नहीं क्योंकि सब के मन में ये सवाल आते हैं, सब चाहते हैं कि उनके घर मा आए तो दोस्तों ये जानकारी में आज के इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों इस सभी भक्तों को मातारानी अपने होने का एहसास सभी को कराती है किमात दुर्गा ने महिशासुर नामक राक्षस का वद किया था और ऐसा माना जाता है कि वहां महिशासुर नामक एक राक्षस था उसे भगवान प्रह्मा ने अमरता का बर्दान दिया था और इस आशीरवात के कारण महिशा सुर पृत्वी से लेकर स्वर्ग तक सभी को परेशान करने लगा ऐसे में सभी देवी देवता उसके अध्याचारों से चिन्तित होकर प्रह्मा, विश्नु और महेश के पास जाते हैं तब दोस्तों तीनों देवताओं ने आदिशक्ती का आखवान किया तब दोस्तों भगवान शिव, विश्नु और अन्य देवताओं के ग्रोध के कारण उनके मुख से एक जोती प्रकट होई और वहत जोती एक स्त्री में बदल देवताओं इसके बाद अन्य देवताओं ने उन्हें अस्त्रशस्त्र प्रदान देवताओं तब माम दुरगा ने महीशासु को चुनो दी और नौ दिनों तक युद्ध चलने के बाद दस्वेन दिन मा ने महीशासु का बद कर दिया ऐसा माना जाता है कि इन नौ दिनों के दौरान देवी मा ने नौरुप धारन किये और राक्षसों का बद किया इसी कारण से इसे नौ दिनों तक नवरात्री के रूप में मनाया जाता है और आपको बता दें कि शास्त्रों में चैत्र नवरात्री का विशेश महत्व मान गया है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि नौ दिनों तक चलने वाले चैत्र नवरात्री के दोरान व्यक्ति मानसिक और शारीरिक रूप से मजबूत होता है मनुष्य की आत्यात्मिक शक्ति बढ़ती जाती है इस प्रकार लोग इच्छा, ग्रोध, अहंकार, ईश्या, लोब, आदिसे फुक्त हो जाते हैं और उनका मन और शरीर शुद्ध हो जाता है और उनकी पुद्धी स्वाभाविक रूप से काम करने लगती है आईए जानते हैं दोस्तों मातारानी साथ में अगर हमारे होते हैं तो इस प्रकार के दस संकेत मिलते हैं कौन-कौन से संकेत हैं आईए थोड़ा इस वीडियो को ध्यान से सुनिए अगर आप भी चाहते हैं कि मातारानी आपकी सभी मनोकामना को पूर्ण करें तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर रिखना जय मातादी आपका स्वागत है तो आईए जानते हैं उन विशेश संकेतों की तो दोस्तों जब माताराणी आपके साथ में होती है तो यह 10 संकेत मिलते हैं और दोस्तों आपको प्राचीन ज्यान चैनल के मात्यम से उन 10 संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं इससे आप पता लगा सकते हो कि माताराणी आपकी पूजा पार्ट से प्रसन्न है माताराणी आपके साथ म जब दोस्तों आपको पूजा के दारान आशू आने लगे eigenen वैसे दोस्तों हम रोज की पूजा करते हैं लेकिन आशू नहीं निकलते लेकिन नवरात्री के समय जब आप पूजा करें और आसू आने लगे तो समझ जाना मातारानी आपके साथ में है या फिर अगर आपको पूजा के दौरान ऐसा लगने लगे कि कोई आपके पीछे में खड़े हैं तो समझ जाना माताराणी आपके साथ में हमेशा आपके साथ में है, वह उर्जा स्वरूब बनकर आपके साथ में खड़े रहते हैं, ये प्रथम संकेत है दोस्तों, दूसरा संकेत है कि अगर जुगनू टिम्टिमाते हुए आपके कपड़े या शरीर पर चिपक जाना, दोस परम सेवी का है जहां पर मातारानी की शक्तियां होती है यह मातारानी का उर्जा स्वरूप होती है और मातारानी का जहां उर्जा स्वरूप होता है वहां पर जाकर के स्वतह ही चिपक जाते हैं तो आपके साथ में मातारानी रहेंगे तो आपके शरीर में स्वतह उर्जा शक माता रानी आपके साथ में और माता रानी आपको जगाना चाहती है और माता रानी आपको कुछ संकेत देना चाहती है इसके बाद चौथा संकेत है कि आपके आसपास में अगर इत्र है लोबान है धूप है चमेली है या फिर अन्य पुष्प जो कि आपके घरों के आसपास मे नहीं पाए जाते हैं लेकिन फिर भी आपको उसकी सुगंध आ रही है तो समझ जाना चाहिए कि माता आपके साथ ही मौजूद है माता रानी जब आपके पास में होते हैं तो दोस्तों